बहुत प्यारे विद्यातियों, हमेशा ती तरहां थाड़े सब्दा Forever Learning Primary Education दे इस YouTube चैनल दे स्वागत है बहुत प्यारे बच्चेयों, असी पंजाबी दी पाठ पुस्तक दा पाठ नंबर दू गतका पढ़ चुक्के हां बच्चेयों, इस पाठ दे पाठन दे दरान असी बहुत सारे मुश्किल शब्दानों वेख्या जिना दी बंतर साड़े ले एक नमा चुनाती पर या कारच सी प्यारे बच्चेयों, ओना ओखे शब्दान दे अर्थानों भी समझना जरूरी है हुन आओ इना ओखे शब्दान दे अर्थानों समझिये नाल ही असी ओखे शब्दान दे बंतर दे भी गौर करांगी सब तो पहला जो शब्द साड़े सामने है, ओ है जंगी हुनर प्यारे बच्चेयों, जंगी तो पाव है, जंग दनाल समन्दित जांग विच वर्तिया जानवला हुनर तो पाव है, कला दूसरा शब्द जो सड़े सामने है, ओ है स्वेरख्या प्यारे बच्चियों इस शब्दी बंतरवल दिखो ससेदे पैर विच वावा लगाया गया है ता ससेदे उपर दुलाओं लगाके पूरे मुहारनी दी अवाजाओं दी है स्वै उस तो अगे रख्या शब्द लिख्या गया है इस तो शुद्ध जोड स्वै रख्या बंदा ह स्वै तो पाव है अपनी रख्या तो पाव है अपने आपनों बचोना इस दा मतलब है आपनी रख्या आप करना ए स्वै रख्या शब्द दा अर्थ है तीसरा शब्द है गदा यूद बहुत प्यारे बच्चियों गदा यानि की गुर्ज ए एक गोलाकार हत्यार होंदा है जिस दे पिछे काफी वड़ी, डंडी या सोटी लगी हुंदी है इसनों गदा या गुर्ज आख्या जानदा है सो जदों युद्ध विच गुर्जदा इस्तमाल किता जावे ता उसनों गुर्जनाल किता जानवला युद्ध जां गदा युद्ध आख्दिहन अगला शब्ध है युनिवर्सिटियां बहुत प्यारे बच्चेओ, सुकूलना आते कालजा मिच पड़ आई पूरी करन्तो बाद बच्चे उचेरी विद्ध्या प्रापत करनली जिस विद्ध्यक संस्था विज जान दे हन उसनों युनिवर्सिटी आख्दे हन आप सबनों पता ही है के पंजाब विच कई युनिवर्सिटियां हन प्यारे बच्चेओ, युनिवर्सिटी तों युनिवर्सिटियां बढ़ दे शब्द विच सस्सेनों सिहारी लगान दे बच्चे पुल जान दे हन तो इस वल गौर करनी है तो इस दा अर्थ है जित्थे उचेरी विद्या प्रापत किती जान दी है अगला शब्द है फरी फरी तो पाव है छोटी टाड जिसनल गत का खिड़न वाला विरोधी दे वारते नों अपने आपने आपनों या खुद नों बचाउदा है अगला शब्द है उस्ताद उस्ताद दा मतलब होंदा है सिखावन वाला जान अध्यापक जिस तरह के असी देख्या के गत के विच भी कुष्टी वांग उस्तादी शिगिर्दी चल दी है अगला शब्द है शिगिर्ध, उस्ताद अते शिगिर्ध, आपस वीछ अध्यापक अते विद्यार्थि समान हुन्दे हन बचियों, सो शिगिर्ध हुन्दा है सिख्ण वाला या सिख्यार्ती अगला शब्ध है अखाड़ी, अखाड़ी तो पाव है ओ स्थान जित्थे कुष्टी जां गतके दा अभ्यास कीता जानदा है ओस तो अग्गे है पुजंगी जिस तरह केसी पाहट दोरान सिख्या के गतके जिख्ण वाले नूँ पुजंगी आख्या जानदा है पैंतड़ा लेना यानि की हलात अनुसार अपने स्थिति निर्दारत करना जदों भी कोई बच्चा या सिख्यारती गतका या कुष्टी वर्गी किसी खेड बिच पाग लेनदा है ता ओ विरोधी ते वार करन जा विरोधी तो आ रहे वार नू रोकर ले अपने सरीर दी अलग लग बंतर बना लेनदा है कई वारी ओ बाजी लाँदा है कई वारी ओ पैर खुले करके सामणे वाले नू विरोधी नू अडंगी पाउनदा है इना सब चीजानों पैंटरा लेना आख दे हन। उस तो अगला शब्द है नजरी चड़ना एक मुहावरा भी है नजरी चड़ना मतलब है किसी दे त्यान विच आउना जे में कि आपा सब ने देख्या कि जर्नेल हरी सिंग नलुआ गत का खेड़ दे होए महाराजर अरण जी सिंग दे नजरी चड़या सी जिस करके उनना ने हरी सिंग नलुए नू आपनी फौज विच जर्नेल दा ओदा बक्षय सी अगला शब्द है हर मन प्यारी ये वी एक मुहावरा है हर मन प्यारी शब्दनू अगर आपा तोड़ के देख्ये हर तो मतलब है हर एक मन तो मतलब है हर एक दे मन नू प्यार विच लेके आउन वाली ता हर एक दे मन नू पाउन वाली चीज नू हर मन प्यारी वस्तू आख्या जन्दा है उस तो अग्गे शब्द है चाल चलन यानि की चरित्तर उस तो अग्गे है निताने निताने तो पाव होंदा है कमजोर जिस दकोल बहुत ज़्यादा बल ना होवे, उसनू निताना आख्या जान्दा है, अगला शब्द है जुस्से, जुस्से तो पाव है शरीर, उस तो अगला शब्द है जौहर, जौहर तो पाव है कमाल दिखाऊना, जिस तरह गतके वाले आपने जौहर दिखान देहन, उस तो अगला श उस नल समंदित सानु ज्यान देन वाले विशे नो पूगूल जा उसनल संंदित चीजा नो पूगोलिक आख्या जानदा है अगला शब्द है नेक, जो की सानु सब्दो बढ़ना चाहिदा है चंग इनसान सो नेक तो पाव है चंगा जा वदिया इंसान अगला है टाल बढ़ना यानि कि किसे दी रख्या करनी जिस तरह गत के खिड़न वाले अंकूल एक छोटी टाल जा फरी हुंदी है इसे तो मुहावरा बढ़ना है टाल बढ़ना जानि कि आप अगावद के किसे दी किसी मुसीबतों रख्या करनी अगला शब्द है दा पेच इसता पाव होंदा है टांग तरीके यानि कि गतका जा कुछती खेड़न वाले दा पेच लगाके विरोधी देवार नू रोकदे हन जांफे विरोधी तेवार कर देहन अगला शब्द है विसर रही इसनों विसर रही नहीं कहना सस्यते आपा जोर देना है क्योंकि इस दे विच अद्दक जिशानों नजर आ रही है वावे ते सस्यते बिल्कुल विचकार उपर लाइन तो उपर पाई गई है सो विसर रही दा मतलब है गवाच रही गुम हो रही जो साड़े अखों ओले हो रही हो वे या साड़े मानदे विच्चों निकल रही हो वे उसनों असी कहन दे हैं विसर रही अगला शब्द है थल थल दा पाव है जमीन जा तरती ते अगला शब्द है आतम सुरख्या आतम त पाव है अपना बचाव करना एस तरीक के नाल स्वेय रख्या शब्द जो असी पहला ही पढ़ चुके हां ते ए शब्द आतम सु रख्या आपस विच सुमानार्थक भी हन बहुत प्यारे बच्यों ओख्ये शब्दां दी बंतर अते इना दे अर्था बारे गल करनतो बाद आओ असी अपने ब्यास दे अगले पढ़ावल वदिये इस विच असी गल करांगे कुझ होर याद रखन योग गलना पाव गत के पाट दे संदर विच बहुत सारीया ऐसीया होर जानकारिया हन जिना बारे सानों पता होना चाहिदा है हालांकि ये जानकारी आप जिदे पाट विच पहला ही सांजी किती गई है पर फेर भी इना नों उचेचे तौरत जाद रखन ली आप जिदे पाट दे अभियास विच भी इसनों उलीकिया गया है आओ इसते एक नजर लगाई है सबतो पहली पंक्ति दित्ती गई है कि गतके दी शुरुवात सिरी गुरु हर गोबिन साहिब जिदे समेतों होई इसतो असी पहला ही जानू हा कि सिखा दे छेवे गुरु ने गतके नू सैनकाली ज़रूरी बनाया सी दूसरा वाख है पहला सिरी अनानपुर साहिब अते पाउंटा साहिब गतके दे वड्डे के इंदर सन तीसरा वाख है गतका सिखन वाले नू पुजंगी केह जान्दा है अगला वाख है गतके दी लोड आतम सुरख्या कारण होंद विच आई जिस तरह की अपा सब ने पड़या है कि पंजाब विच हमलावर थाल राही देश दे दूज्जे हिस्से आ राही विच जान्दे सन इस लई आतम सुरख्या सब किसे दी लोड बन गई सी इसी करके गतके दी जो खेड है ओहो आतम सुरख्या कारण होंद विच आई आखरी वाक है उलम्पिक खेड़ना विच खेड़ी जान्दी खेड फैंसिंग गतके दाही सुद्रया होया एक रूप है सो प्यारे बच्चो ऐस तरीक के नाल असी कुछ याद रखन योग गलना बारे विगाल किती है नाल ही जरूरी है के असी अपना जबानी अभियास भी कर लेए आओ देखिए साधे लेई सब तो पहला प्रश्ट है तुसी गतका खेड़ देया किसनो अते किते वेख्या है बहुत प्यारे बच्चो आपा सबने पहला भी गल किती है के आम करके नगर के तना विच निहांग संगानों गतका खेड़ देया देख्या जा सकता है इस तो इलावा जिस तरा कि आपा सब स्कूल विच पढ़ दे हां हर साल दे विद्यक मुकाबलें विच मुन्डे आते कुडियां दे गतके दे वक्खो वक्रे मुकाबले करवाए जान दे हन सो इस प्रशन दा उत्तर बनाओन समय असी एना दोना विच चों किसे वी इक उदारंदी पेशकश कर सकदे हां सो आओ अपना उत्तर बनाईए प्रशन दुबारा पढ़िये तुसी गतका खेड़ देयां किस नू आते कित्थे वेख्या है इस दा उत्तर बन सकदा है मैं निहंग सिंगा नू नगर केरतन विच गतका खेड़ देयां वेख्या है जाँ फिर मैं आपने स्कूल दे विद्धक मुकाबलेयां विच आपनी जमाद दे विद्यार्थिया नू गतका खेड़ देयां वेख्या है अगला प्रशन है एक खेड होन केड़े मुकाबलियां विच शामल है जिस तरह के असी प्लायले प्रशन दे उत्तर विच भी इस्तेमाल किता है असी बेटा हुने पड़ेया के एही खेड ओलंपिक दी फैंसिंग केड़ दा सुद्रय होया रूप है आखरी जो प्रशन साथ दे सामने है ओ है के खुद का केड़ी पाशादा शब्द है तसानू सबनू पता है के खुद का फारसी पाशादा शब्द है बहुत प्यारे बच्चियों एस त्रिके नाल असी ओखे शब्दा दे अर्थ ओना दी बनतर उस्तो बाद कुछ होर याद रखन योग गलना अते जबानी अब्यास कर चुक की हां बहुत प्यारे बच्चियों इस तो अगली वीडियो विच आप सब नाल अगले रे अपयास बारी गलबात किती जावेगी ताद तक आप सबनू शुब काम नामा तन बाद